A certain sum was divided among A, B and C in the ratio 7 is to 5 is to 4 If B got Rs. 500 more than C, find the total sum देगे कुछ पैसा है, वो तीन लोग A, B, C में डिवाइड गिया गया है इस ratio में और ये condition गी गई है कि B को C से 500 रुपए जादा मिले तो हमें total sum calculate करना है तो बस A, B और C लिख देते हैं और उन लोगों का हिस्सा हो जाएगा रुपए में 7X, 5X and 4X आपको दिया हुआ है कि B got Rs. 500 more than C that means 5X is more than 4X by Rs. 500 जिससे कि हम ये निकाल देंगे X आ गया 500 अब total sum कितना होगा total sum अगर आप जो X में देख रहे हैं उसे पहले लिखेंगे 7X प्लस 5X प्लस 4X साथ 5.12, 4, 16, 16 X so 16 X को हम यहां 500 निकाल चुके हैं तो ये total sum हो जाएगा 8,000 रूपीज इन बिजनेश A. इन्वेस्ट रूपीज 50,000 पर 6 months B. रूपीज 60,000 पर 4 months and C. इन्वेस्ट रूपीज 80,000 पर 5 months if they together earn रूपीज 18,800 find the share of each तो एक बात याप पर इस question में आपको ध्यान रखना होगा कि ये partnership का question है जिसमें ratio आपको दिया हुआ है और यहां पर जब भी partnership होगा कहीं पे भी होगा तो जो share बढ़ेगा किसी का वो risk के हिसाब से बढ़ेगा जितना risk ज्यादा लेगा उतना ही ज्यादा किसी भी व्यक्ति का share भी बढ़ेगा अब risk कैसे हम लोग जानेगे किसका ज्यादा है किसका कम है जो ज्यादा पैसा लगाएगा उसका risk ज्यादा है तो इसलिए हम लोग बोल सकते हैं risk is equal to investment multiplied by time ठीक है तो यह बात लिख देता हूँ मैं risk is equal to investment multiplied by time तो जो risk ratio होगा वही जो returns ratio होगा वही profit ratio होगा वही share ratio होगा ठीक है तो अब A क्या कर रहा है 50,000 रुपए लगा रहा है B 60,000 लगा रहा है C 80,000 लगा रहा है A ने time कितना दिया 6 months B ने time कितना दिया 4 months और C ने time कितना दिया 5 months तो हम लोगों का जो भी share ratio होगा वह multiplication होगा है share ratio क्या हो जाएंगा 50,000 x 6 60,000 x 4 और 80,000 x 5 अब 4 4 0s cancel होते जाएंगे तो 6 x 5 यह हो गया 30, 6 x 4 हो गया 24, 8 x 5 हो गया 40 तो आप देखें अभी वी यह 2 से कट सकता है तो यह हो जाएंगा 15 ratio 12, ratio 20 यह हो गया share ratio अब इस ratio पर बटवारा होगा 18,800 रुपीज का तो let the shares of A, B and C, B, रुपीज 15, K, 12, K and 20, K respectively तो सबका total करेंगे तो 18,800 आएगा तो 15 K plus 12 K plus 20 K is equal to 18,800 जब इसको जोडेंगे तो यह हो जाएगा 47 K is equal to 20 K हो जाएगा 18,800 K हो जाएगा फिर हमारा 400 रुपीज या 400 लिख देते हैं के multiplying factor है अब A share is equal to 15 K, तो 15 K कितना हो जाएगा रुपीज 6 K का multiply करेंगे 15 में तो यह हो जाएगा रुपीज 6,000 B share कितना हो जाएगा 12 K तो 12 into 4 हो जाएगा 4800 C share क्या होगा 20 K 20 K के कितना हो जाएगा 20 into 400 रुपीज एक थाएगा